नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Government Education में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आगे मैथ्स के क्वेश्चन देखने वाले हैं जो आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे कि अभी कांस्टेबल का एग्जाम आने वाला है, तो जिसका जो है वो 24 तारीख को जो है वो रूल बुक जारी होगी और फॉर्म भरे जाएंगे। तो उसके लिए आपको लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है ये वीडियो। जितने भी मैं मैथ के वीडियो बनाने वाला हूँ अब, तो आप मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उनके ध्यान में रखते हुए यहाँ पर क्वेश्चन कराया जा रहा हूँ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक किसी लंब वृत्तीय शंकु के आधार की परिधि दी हुई है 44 सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई दी हुई है 24 सेंटीमीटर। तो ये हमें पूछा गया है कि शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सबसे पहले तो जो मेंसुरेशन के क्वेश्चन होते हैं तो आपको सारे फॉर्मूला याद होना चाहिए, तभी आप कर पाओगे। तो आप पहले सबसे पहले फॉर्मूला याद कर लीजिएगा सभी के। देखिए एक शंकु रहता है कुछ इस तरीके का। अब इसमें ये वाली जो है इसकी परिधि दी हुई है नीचे। अब आपको पता हो कि अगर ये नीचे है तो एक सर्कल की तरह है, तो जाहिर सी बात है एक सर्कल की परिधि दी हुई है और सर्कल यानी वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर. तो यहाँ से हमें जो है इसकी रेडियस पता पड़ जाएगी, जो कि हमें कितना दिया हुआ है इसका टू पाई आर बराबर दी हुई है 44 सेंटीमीटर। <clears throat> तो बाई पाई का मान हम देखिए यहाँ पर हमें दिया हुआ है, अगर हमें नहीं भी दिया होता है तो बाईस बटे सात ही रखते हैं और टू इंटू are बराबर चवालीस। तो यहाँ से देखिए कितनी बार जाएगा, ये एक बार चला जाएगा और सेवन का इधर हो जाएगा तो ये आ जाएगा सेवन। तो त्रिज्या हमारी आ गई सात, त्रिज्या सात आ गई और हमें ऊंचाई दी हुई है ट्वेंटी फोर दी हुई है। तो अब आपको पता हो कि हमें ये वाली लंबाई चाहिएगी, ये जो त्रिक लंबाई है ये चाहिएगा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल में, क्योंकि पाई आर एल जो रहता है वो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। तो एल जो रहती है ये वाली रहती है। तो यहाँ पर आ जाएगा ये आर हमारी जो है वो आर हमारी सेवन है और ये ट्वेंटी फोर है, तो ये वाली कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव हो जाएगी। तो ये ट्रिपलेट होता है, कुछ ट्रिपलेट आप ये डायरेक्ट याद रख लीजिएगा, जैसे कि तीन चार पाँच का होता है, चौबीस सात पच्चीस का होता है। ओके, तो यहाँ से हमें ये वाली जो आई है पच्चीस आ गई। अगर आपको ऐसे भी नहीं है तो पाइथागोरस प्रमेय लगा के आप आसानी से निकाल सकते हो। तो अब हम सीधा सीधा यहाँ पर वैल्यू रख सकते हैं सीधा। ओके, तो देखिए यहाँ पर बाईस बटा सात इंटू are seven है और ये हमारी कितनी निकली थी, पच्चीस निकली थी। तो सेवन से सेवन कट जाएगा तो ये कितना आ जाएगा हमारा, पच्चीस दूनी पचास, हासिल लगा पाँच, पच्चीस दूनी पचास और प्लस पाँच पचपन, तो पाँच सौ पचास जो है इसका आंसर आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि जब धनात्मक संख्याएं ए, बी और सी तेरह से विभाजित की जाती हैं तो इनके शेषफल बचते हैं नौ, सात, दस। हमें यहाँ पर A plus two B plus five C को अगर हम तेरह से विभाजित करते हैं तो शेषफल कितना बचेगा। तो बहुत ही आसान है। देखिए हमें कुछ संख्याएं माननी पड़ेंगी और उसमें जो है वो अगर हम तेरह का विभाजित करेंगे तो जो हमें इतना शेषफल मिलना चाहिए। तो देखिए ए मैंने मानी, देखिए नौ तो शेषफल आ रहा है, तो जाहिर सी बात है मुझे कोई ऐसी संख्या माननी पड़ेगी जो तेरह से डिविजिबल होगी। तो तेरह ही मान लेता हूँ और प्लस नौ कर देता हूँ, तो ये कितना हो जाएगा हमारा बाईस हो जाएगा। तो बाईस को अगर आप तेरह से विभाजित करोगे तो शेषफल नौ ही आएगा। इसी तरीके से मैं बी मान लूँगा, तो देखिए बी तेरह प्लस सात, क्योंकि सभी संख्याओं में तेरह से ही हमें जो है वो भाग देना है, तो ये कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। इसी तरीके से मैं सी मान लूँगा, तेरह प्लस दस यानी ट्वेंटी थ्री। तो ये हमें ए की वैल्यू पता पड़ गई, बी की वैल्यू पता पड़ गई और सी की वैल्यू पता पड़ गई। अब हम सीधा सीधा इसमें रख देंगे और तेरह से जो है वो भाग दे देंगे। तो देखिए बाईस, बीस, तेईस, तो यहाँ पे देखिए ए की जगह बाईस, बी बी की जगह बीस और सी की जगह कितना रखूँगा तेईस। ठीक है, अब हम सीधा सीधा इनको जोड़ लेंगे तो ये तो हो जाएगा चालीस और ये कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, हासिल लगा एक, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह। तो यहाँ से ये फोर्टी सिक्सटी सिक्सटी टू ये हो गया वन वन फाइव यानी वन सेवन सेवन यानी एक सौ सतहत्तर आ गया। अब हमें क्या करना है, एक सौ सतहत्तर का तेरह से भाग दे देना है। तो तेरह एकन तेरह, यहाँ से देखिए कितना बचा चार सेवन और तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौक बावन, तो बावन ज़्यादा हो जाएगा इससे तो उनतालीस आ जाएगा यहाँ पर। तो इससे देखिए कितना बचेगा, आठ बचेगा शेषफल। तो इसका आंसर हमारा आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। तो आठ जो है वो शेषफल बचा। देखिए आप यहाँ पर आंसर पहले से दिए हैं तो इनको आप इग्नोर कीजिएगा, जो क्वेश्चन है उसकी लैंग्वेज को समझिएगा, जो मेथड है उनको समझिएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने वाली रेलगाड़ी किसी खंभे को 25 सेकंड में पार करती है। 350 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लगेगा? तो देखिए सबसे पहले तो हमें ट्रेन की लंबाई पता करनी पड़ेगी, क्योंकि जब भी कभी कोई पुल से ट्रेन गुजरती है तो जब तक वो पूरी नहीं गुजर जाएगी तब तक वो गुजरी हुई नहीं मानेगी। मतलब यहाँ से ट्रेन चल रही है, चलते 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 जब तक वो पूरी ट्रेन, क्योंकि ट्रेन तो लंबी होती है, तो इसमें हमें पुल की और ट्रेन की लंबाई जोड़नी पड़ती है, तभी हम जो है वो समय जितना भी लगा है पार करने में पुल को ट्रेन में, ट्रेन को, तब हम निकाल पाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये खंबे को 25 सेकंड में पार करती है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर सेकंड दिया हुआ है, तो इसको भी हमें जो है वो 36 को क्या करना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, 36 किलोमीटर प्रति घंटे को। तो इसमें हम पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट। तो यहाँ से देखिए 10 मीटर पर सेकंड हो जाएगा हमारी स्पीड। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ट्रेन है कितने पाँच सेक पच्चीस सेकंड में पार करती है, कितनी स्पीड से, 10 मीटर पर सेकंड से, क्योंकि हमने जो है वो ये मीटर पर सेकंड में। तो यहाँ से हमें ट्रेन की लंबाई पता पड़ जाएगी, यहाँ से देखिए 250 आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि देखिए ये तो डिस्टेंस है, ये अपॉन क्या है यहाँ पर टाइम है और ये स्पीड है, तो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो वही यहाँ पर लगाया है मैंने। तो हमारी ट्रेन की जो लंबाई आ गई वो कितनी आ जाएगी 250, और पुल की लंबाई हमें दी हुई है 350, तो दोनों को जोड़ देंगे और हमें स्पीड हमारी कितनी थी 10 मीटर पर सेकंड, तो उससे हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो है वो समय आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये कितना आ जाएगा, यहाँ से देखिए 600 ये हो जाएगा, 600 अपॉन दस यानी साठ मीट साठ सेकेंड, ओके, क्योंकि यहाँ पर ये मीटर है तो मीटर से मीटर कट जाएगा, सेकंड ऊपर पहुँच जाएगा, तो 60 सेकंड जो है वो इसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या कहा गया है कि चतुर्भुज है हमें दिया हुआ है ए बी सी डी, और चतुर्भुज के आंतरिक भाग में एक बिंदु है ई, इस प्रकार है कि डी ई और C E angle D angle C का द्विभाजक है, और हमें एंगल बी दिया हुआ है 82 डिग्री और डी ई सी दिया हुआ है 80 डिग्री, तो हमें निकालना है एंगल ए। तो देखिए हम कोई जो है वो चतुर्भुज मान लेते हैं, ये भाई चतुर्भुज है ए बी सी और डी। यहाँ पे ये मान लिया मैंने कोई बिंदु है ई, ठीक है, जो क्या कर रहा है डी को और सी को समान भाग जो एंगल है उनको समान बराबर बराबर भागों में काट रहा है, ठीक है, यानी ये वाला एंगल इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है, और इसका एंगल दिया हुआ है हमें कितना दिया हुआ है यहाँ पर 80 दिया हुआ है, और एंगल बी हमें दिया हुआ है यहाँ पर 82। अब आप देखिए जाहिर सी बात है ये दो बराबर बराबर भागों में काट रहा है, ये एक त्रिभुज बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो जाहिर सी बात है अगर त्रिभुज के 180 का योग कितना होता है, 180 होता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तो यहाँ से हमें इसका पता पड़ जाएगा 50 और इसका पता पड़ जाएगा 50, ठीक है। तो यहाँ से अब टोटल कितना हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि ये तो बराबर बराबर भागों में कटे हैं, तो जाहिर सी बात है ये भी 100 हो जाएगा और ये भी 100 हो जाएगा, और इसका हमें पता है कि ये 82 है, तो 100 100 200 और 200 बयासी। तो दो सौ बयासी जो है वो ये तीन एंगल पता पड़ गए, हमें निकालना है ये वाला, और चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है 360, तो इसको हम 360 से घटा देंगे तो हमें जो है वो एंगल ए पता पड़ जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये 8 आ जाएगा, 5 बचा और ये आ जाएगा 7, तो 78 डिग्री जो है इसका आंसर आ जाएगा। एंगल ए जो होगा वो 78 डिग्री होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा बी ऑप्शन। ओके, तो इस तरीके से कुछ क्वेश्चन थे यहाँ पर। तो अभी हम धीरे धीरे करके सारे क्वेश्चनों को जो है वो धीरे धीरे करके प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आपको बोरिंग भी ना लगे। तो डेली के आपको जो है वो थोड़े थोड़े क्वेश्चनों को करके प्रैक्टिस करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना। एग्जाम का लेवल जो है वो अब बढ़ेगा क्योंकि वैकेंसी कम निकल रही है, और आपने देखा कि jail prahari का एग्जाम में जो है वो जीके का हुआ है, साइंस का हुआ, बाकी चीज़ों का स्टैंडर्ड जो है वो बढ़ा है, मैथ्स का उतना ही रहा है। मैथ्स में कुछ टॉपिक जो है वो पूछे नहीं गए थे। ओके, तो कोई नहीं, यहाँ पर हम कांस्टेबल पर जो है वो और अच्छे से जो है वो प्रिपरेशन करेंगे अब हम। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.